नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम गौस की प्रमेय या गौस के नियम के बारे में देखने वाले हैं, जो कक्षा 12 का एक बहुत ही शानदार और इम्पोर्टेंट टॉपिक है और बोर्ड एग्जाम में किसी न किसी सेट में आपको दिखाई दे जाता है। तो आज बहुत ही शानदार या सरल शब्दों में आपको हम बताने वाले हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो एक प्यारा सा लाइक कर देना, अदरवाइज अगर ना पसंद आए तो प्यारा सा लाइक के बजाय अनलाइक कर देना। इसमें कुछ भी करना मेरे भाई आपकी मर्जी है। तो चलिए यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करते हैं। gaus ki pramey क्या होता है दोस्तों कि किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, यानी कोई बंद पृष्ठ है, एक गॉसियन पृष्ठ है, इससे गुजरने वाला संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स क्या होता है, उस पृष्ठ पर लगे कुल आवेश का, यानी इस पृष्ठ पर जितना आवेश लगता है उस आवेश का क्या होता है, एक बटे एप्सिलॉन not गुना होता है। यानी क्या होता है कि किसी पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स उस आवेश का, यानी उस पृष्ठ पर लगे आवेश का एक बटे एप्सिलॉन not गुना होता है। यही क्या हो जाता है, gaus ki pramey या गौस का नियम हो जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ से आप देख रहे हैं, अब इसके सूत्र की उत्पत्ति हम करते हैं। तो ये गॉसियन पृष्ठ है दोस्तों, और जिसमें क्या है, बिंदु ओ पर एक आवेश रखा गया है और यहाँ से क्या होता है, आर दूरी पर इसके पृष्ठ पर एक अत्यंत सूक्ष्म भाग यानी डी ए क्षेत्रफल पर बिंदु पी है, जहां पर हमें वैद्युत क्षेत्र की, सॉरी यहाँ पे क्या निकालना है, वैद्युत फ्लक्स निकालना है, और इसमें जो डी ओमेगा है ये आंतरिक घन कोण है, ठीक। तो यहाँ से सबसे पहले निकालेंगे दोस्तों हम सूक्ष्म भाग, यानी सबसे पहले सूक्ष्म भाग डी ए के लिए, सूक्ष्म भाग डी ए के लिए निकालेंगे। तो सूक्ष्म भाग यानी अगर छोटा सा भाग है दोस्तों तो जो वैद्युत फ्लक्स निकलेगा वो भी क्या निकलेगा, सूक्ष्म निकलेगा। यानी डी फाई ई बराबर ये E vector E into D A, ये आप सभी जानते हैं कहाँ से, वैद्युत फ्लक्स बराबर क्या होता है, ई इंटू डी ए। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, अगर इसको हम बाहर यानी इसे वेक्टर फॉर्म से बाहर निकालेंगे तो हो जाएगा E into D A cos theta, E into D A cos theta हो जाएगा। और ई बराबर दोस्तों आप सभी जानते हैं ई क्या है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो ये हो जाएगा डी फाई ई बराबर ई का वैल्यू होता है one upon four pi epsilon naught, यानी one upon four pi epsilon naught और क्यू अपान आर स्क्वायर, ये इसका मान हो जाता है। और उसके बाद क्या है ये डी ए कास थीटा, ऐसे ही उतार लेंगे। अब इसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, डी फाई ई बराबर हो जाएगा, इसको इसके साथ रखते हैं, यानी Q upon four pi epsilon naught और यहाँ पर रख देंगे क्या, D A cos theta, D A cos theta upon R square, D A cos theta upon R square हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों D A cos theta upon R square ये जो होता है यानी इसमें आंतरिक घन कोण ये किसका वैल्यू है, डी ओमेगा, डी ओमेगा का ये वैल्यू हो जाता है डी ए कास थीटा और अपान का आर स्क्वायर, ये इसका वैल्यू हो जाता है। तो यहाँ से जो हम करेंगे आगे यानी डी फाई ई बराबर हो जाएगा दोस्तों, ये क्या हो जाएगा Q upon four pi epsilon naught और उसके बाद इसके स्थान पे रख देंगे डी ओमेगा। तो ये सूक्ष्म भाग यानी डी ए के द्वारा वैद्युत फ्लक्स। अब निकालेंगे दोस्तों यहाँ से संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स, क्या निकालेंगे, संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स निकालेंगे, संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स। अब देखिए संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स के लिए हो जाएगा यानी फाई ई बराबर ये हो जाएगा Q upon four pi epsilon naught और ये हो जाएगा डी ओमेगा। अब देखिए यहाँ से ये जो इसका वैल्यू हो जाएगा दोस्तों यानी संपूर्ण आंतरिक घन कोण का हो जाएगा फोर पाई, इसका मान फोर पाई हो जाएगा। तो यहाँ से हो जाएगा दोस्तों फाई ई बराबर क्या हो जाएगा Q upon four pi epsilon naught और उसके बाद यहाँ इसका वैल्यू जो रख देंगे फोर पाई। अब यहाँ से ये फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ से बचेगा डी सॉरी फाई ई बराबर हो जाएगा Q upon epsilon naught, Q upon epsilon naught. और कहीं ना कहीं यही क्या होता है दोस्तों, यही क्या है गौस की प्रमेय। आप देख रहे हैं कि फाई ई बराबर क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट ये हो जाता है गौस की प्रमेय। और दोस्तों हमारे ख्याल से इससे सरल तो कुछ भी नहीं हो सकता है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक प्यारा सा लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट मज़ेदार टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, love you, take care.